बसपा प्रमुख मायावती ने अखिलेश यादव के साथ एक बड़ा खेल कर दिया है. आजमगढ़ में होने वाले लोकसभा के उपचुनाव में जैसे ही मायावती को पता चला कि अखिलेश यादव अपनी पत्नी डिंपल यादव को उपचुनाव में उतारने वाले हैं, उन्होंने मुस्लिम कैंडिडेट शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को उतार दिया. जबकि मायावती आजमगढ़ के अलावा रामपुर में होने वाले उपचुनाव में किसी कैंडिडेट को टिकट नहीं दिया. मायावती का कहना है कि रामपुर की सीट में हमारी पार्टी कमजोर है, हमें और अभी तैयारी की जरूरत है.
यूपी की आजमगढ़ लोकसभा सीट से उपचुनाव में बहुजन समाज पार्टी ने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है. बीएसपी ने शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को लोकसभा के उपचुनाव का टिकट दिया है, जिसके बाद इस सीट पर मुकाबला दिलचस्प हो गया है. बता दें कि आजमगढ़ की सीट अखिलेश यादव के इस्तीफे के बाद खाली हुई थी, जहां सपा से डिंपल यादव के चुनाव लड़ने के कयास लगाए जा रहे हैं. वहीं बीजेपी से यशवंत सिंह और भोजपुरी अभिनेता निरहुआ के नाम की चर्चा हो रही है. मुस्लिम बाहुल्य इस सीट पर दो हज़ार चौदह में मुलायम सिंह यादव ने चुनाव जीता था, जबकि दो हज़ार उन्नीस में अखिलेश यादव ने जीत हासिल की थी. दो हज़ार बाईस में करहल विधानसभा से चुनाव जीतने के बाद अखिलेश यादव ने सांसद पद से इस्तीफा दे दिया था. पहले माना जा रहा था कि रामपुर की तरह ही बीएसपी यहां भी अपना कैंडिडेट नहीं उतारेगी, लेकिन बीएसपी के कैंडिडेट के उतारने से उपचुनाव बेहद दिलचस्प हो गया है. बीएसपी प्रत्याशी शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली यूपी विधानसभा दो हज़ार बाईस से पहले बीएसपी विधानमंडल दल के नेता रह चुके हैं, लेकिन बाद में वो सपा में शामिल हो गए थे. लेकिन सपा ने जब विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं दिया तो एआईएमआईएम में शामिल हो गए और उन्होंने चुनाव भी लड़ा, लेकिन उन्हें जीत हासिल नहीं हो सकी. बता दें कि देश के छह राज्यों में तीन लोकसभा और सात विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव तेईस जून को होंगे. आजमगढ़ और रामपुर के अलावा एक लोकसभा सीट पंजाब के संगरूर की है, जिसे भगवंत मान ने राज्य का मुख्यमंत्री बनने के बाद छोड़ा है. उपचुनाव की मतगणना छब्बीस जून को प्रस्तावित है. इस खबर में फिलहाल इतना ही. अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ.